Welcome to my channel. तो आज के tarot reading का टॉपिक है what's written in your destiny. तो आपकी डेस्टिनी में इस समय राइट now जिस समय आप वीडियो देख रहे हो, क्या क्या चेंजेस आ रहे हैं या क्या आप किस तरीके से लाइफ में प्रोग्रेस कर रहे हो या आने वाला समय जो है वो आपके लिए किस तरीके का रहेगा। ये एक timeless कलेक्टिव reading है, कुछ चीज़ें आपकी सिचुएशन से रेजोनेट करेगी, कुछ चीज़ें नहीं भी रेजोनेट करेगी, आप उसे एज it is छोड़ सकते हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो आप इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को जरूर ऑल पर प्रेस करें जिससे आपको सही समय पर नोटिफिकेशंस मिल पाएँ और आप कंटेंट को एंजॉय कर पाएँ। अगर आप चाहें तो मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ओके, आपको बहुत अकेलापन महसूस हो रहा है, आपको ऐसा लगता है कि आपका कोई साथ नहीं दे रहा है या देना नहीं चाहता है, समाज में जो है लोनलीनेस बहुत ज़्यादा बढ़ती जा रही है। तो यहाँ पे ईश्वर जो है या यूनिवर्स जो है वो आपसे यही कहना चाहते हैं कि सॉलिट्यूड को एक्सेप्ट करना है, लोगों से ज़्यादा जो है आपको अपना, अपने आप का साथ देना है। और दूसरी चीज़ ये है कि यूनिवर्स आपके साथ है क्योंकि वो आपको गाइडेंस देना चाहते हैं। आप इतने स्ट्रेंथफुल हो या स्ट्रांग हो कि आपको किसी की ज़रूरत नहीं है, आप अपना काम या ज़िंदगी में जो भी आप क्रिएट करना चाहते हो, अपनी रियलिटी को, अपनी डेस्टिनी को, वो आप क्रिएट कर सकते हो। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे think of being alone are as meaning you are all one and in total harmony with everything. The greatest treasure are those that wait silently doing during your quiet times. तो आप जो शांति में या मेडिटेशन करते हो उससे जो है आपको बहुत ज़्यादा, अ, ताकत जो है वो यहाँ पर मिलेगी और आपको किसी के थ्रू या किसी के टेम्पटेशन में नहीं आना है। नेक्स्ट आ रहा है आस्क फॉर हेल्प। आप ईश्वर से कुछ मांग रहे हो, जो भी चीज़ हो, चाहे वो कॉम्पिटिटिव एग्जाम क्लियर करना हो, चाहे वो मनी हो, चाहे वो हेल्थ हो, चाहे कोई भी आपका इशू चल रहा हो आपके हिसाब से, तो उसमें जो है आपको angels जो है वो हेल्प कर रहे हैं। Angels are celestial beings who protect everyone and आप बहुत ज़्यादा प्रोटेक्टेड हो, who protect everyone and the fairies say now is the time to for you to ask for angelic assistance. तो वो जो है आपके इर्द गिर्द हमेशा से रहेंगे और हमेशा से रह रहे हैं। नेक्स्ट आ रहा प्योरिटी। तो जो भी आप चीज़ चाह रहे हो अपनी ज़िंदगी में मैनिफेस्ट करना, क्योंकि यहाँ पे मैनिफेस्टेशन वैसी, अ, फीलिंग जो है वो मुझे आ रही है, जो भी आप चाह रहे हो, जो भी आपका पर्सपेक्टिव हो अपनी लाइफ के प्रति या जो आप चाहते हो, तो उसमें प्योरिटी रखना, उसमें जो है, अ, एक तरीके से जो सेल्फिश इंटरेस्ट है कि ईर्ष्या, द्वेष, जलन, ये चीज़ें जो है वो मत रखना और इसकी वजह से जो है आपका काम खराब हो सकता है। अदरवाइज जो है प्योरिटी रखोगे तो आपका काम भी हो जाएगा, आप मैनिफेस्ट भी कर पाओगे और अपनी ज़िंदगी को अच्छे से जी भी पाओगे। Always trust in the purity of your heart, look inside your heart and within, uh, it will find the answer to your question. तो जो भी आपका क्वेश्चन है उसका आंसर जो है आपको अपने आप से ही मिल जाएगा। नेक्स्ट आ रहा है मैजिकल ब्लेसिंग। आप अपनी लाइफ में जो है वो मैजिकल ब्लेसिंग किसी तरीके से, बहुत समय से कोई काम आपका अटका हुआ है किसी भी कारण से हो सकता है या बहुत समय लग रहा है, समय निकलता जा रहा है और आपको लग रहा है हाय पता नहीं कैसे होगा, होगा भी नहीं होगा, तो उसमें ही ये चीज़ आ रही है कि whatever you are going through you are being assisted by magical fairy blessings, the fairies say you can bless others too. तो यहाँ पे यही चीज़ है कि आप जो है वो अपने आप पे फ्लरिश कर रहे हो और अपनी लाइफ को अच्छा क्रिएट कर पा रहे हो और आपको जो है वो blessings के तौर पे, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि अ, हम कुछ सोच रहे हैं या कोई काम हो रहा है और लगातार लगे हुए हैं काम करने में, एफर्ट्स लगाने में, काम नहीं बन रहा है और आपने जैसे ही छोड़ा वो अपने आप ऑटोमेटिकली नेचुरली जो है किसी न किसी तरीके से काम बन गया। तो वो चीज़ यहाँ पर होती हुई दिख रही है, तो आपको बहुत ज़्यादा जो है वो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट आ रहा है स्टार गेजिंग, आपकी कोई जो है विश फुलफिल हो रही है आने वाले समय में लगभग छः से डेढ़ साल के बीच में, ठीक है। अब मैंने इतना टाइम पीरियड इसलिए दे दिया है क्योंकि हो सकता है आपकी छोटी सी विश हो तो वो अभी पूरी हो जाएगी, और अगर कोई बड़ी विश है जिसमें जैसे गवर्नमेंट जॉब है या कोई और चीज़ है या कंपटीशन है या फिर आप जो है वीज़ा अप्लाई कर रहे हो, कुछ और चीज़ जो आप चाह रहे हो, या आपकी जॉब है तो उसमें इंक्रीमेंट चाहिए या प्रमोशन चाहिए, तो उसमें जो भी समय लगता है मैंने उस हिसाब से कहा है। When you gaze at the stars, you give yourself fairy focus. Your intuition will flow more freely and reveal what you need to know about your situation. तो यहाँ पे जो स्टार्स हैं या एक तरीके से यूनिवर्स जो है वो आपको यही कह रहे हैं कि अपनी इंट्यूशन पे भरोसा करो, उसके साथ जो है आगे बढ़ते जाओ, सब कुछ जो है वो होता जाएगा और आपकी सिचुएशन जो है वो बेटर इंप्रूव हो जाएगी। नेक्स्ट आ रहा है प्रोटेक्ट योर ड्रीम्स। तो आप क्रिएटिव बहुत ज़्यादा हो, आपका जो भी ड्रीम है किसी भी कारण से, किसी को सिंगर बनना है, किसी को म्यूजिशियन बनना है, किसी को पेंटर बनना है, किसी को फोटोग्राफर बनना है, किसी को जर्नलिस्ट बनना है, कुछ भी है, तो वो चीज़ जो है वो यहाँ पे फुलफिल हो रही है। You are the guardian of your precious dreams and they are safe in your care, keep them close to your heart until you are ready to release them. यहाँ पे ये आपको एक एडवाइस दी जा रही है कि जितने भी आपके ड्रीम्स है या जो भी आप काम कर रहे हो उसको जो है पूरा होने तक अपने तक ही रखो। आ, सारी ज़िंदगी या सारी दुनिया को ढिंडोरा पीटने की ज़रूरत नहीं है, मैं ये कर रहा हूँ, मेरे ये प्लान्स है वो है, क्योंकि आप जो है जेलेसी को अट्रैक्ट ना करो, इसलिए आपको ये कहा जा रहा है। नेक्स्ट आ रहा है शाइन फ्रॉम विद इन। तो आप अपने अंदर से शाइन करोगे जब आप में सेल्फ कॉन्फिडेंस भरपूर होगा, आप जो है अपनी कैपेबिलिटीज पे डाउट नहीं करोगे और जो भी कर सकते हो उसका बेस्ट दोगे तो आप अपने आप सब कुछ कर पाओगे। Looks are only skin deep, true beauty shines from within and it's time for you to shine. It is a time for self acceptance and for revealing your true beauty. तो यहाँ पे ये चीज़ है, सिर्फ ब्यूटीफुल होना ही अच्छा नहीं है, अंदर से भी जो है खुशी होना या एक कॉन्फिडेंस होना वो ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखता है। तो यहाँ पे ये एनर्जी मुझे यहाँ पे लग रही है और ये काम जो है वो आपका कुछ महीने ले लेगा जो भी आप सोच रहे हो। नेक्स्ट आ रहा है लाइफ एनर्जी।
तो लाइफ एनर्जी जो है वो यही कह रही है, आप अपनी लाइफ में जो डेस्टिनी है, जो भी आप चाह रहे हो, वो जो है समय के साथ हो रहा है, डिवाइन टाइमिंग है एक तरीके से। The happy fairy of sunshine brings lot of life giving energy. She reminds you to shine your light and to reveal anything in the shadows that need to be healed. तो यहाँ पे हीलिंग हो रही है आपके लिए, आपके लिए जो है न्यू बिगनिंग आ रही है। अगर आप मदर बनना चाहते हो या पेरेंट बनना चाहते हो, उसमें कुछ मेडिकल कॉम्प्लिकेशंस आ रही है तो वो भी चीज़ जो है अपने आप सॉर्ट आउट हो जाएगी। अगर आप पैसे से बहुत ज़्यादा दुखी हो या तंगी महसूस कर रहे हो तो ये समय भी जो है वो निकल जाएगा। कुछ ना कुछ चेंजेस आ रहे हैं लाइफ में या एक्सटर्नल सिचुएशंस में भी जो है चेंजेस आ रहे हैं, तो उसकी वजह से बहुत ज़्यादा इम्प्रूवमेंट होगी। थोड़ा सा समय लगेगा लेकिन ये काम जो है वो हो जाएगा। और आपको सपोर्ट करने वाले सिर्फ और सिर्फ इंसान ही नहीं है, कुछ लोग तो सपोर्ट करेंगे, लेकिन उसके आसपास जो है आपके एंसेस्टर्स जो है या यूनिवर्स जो है वो आपको सपोर्ट कर रहे हैं। तो आपको परेशान नहीं होना है कि पता नहीं मेरा क्या होगा, किस तरीके से होगा, क्योंकि यहाँ पे अगर लव रिलेशनशिप के लिए भी आप देख रहे हो तो भी जो है उसमें पॉजिटिविटी आ रही है, आपकी ट्रांसफॉर्मेशन हो रही है। मेरे को यहाँ पे महसूस हो रहा है कि आप एक इवॉल्व हो रहे हो या ग्रोथ आप लेकर आ रहे हो। और ईश्वर जो है इस तरीके से मुझे फील हो रहा है कि जब आप सोते हो रात में या जिस तरीके से भी आप अच्छे से गहरी नींद लेते हो, तो उस समय जो है ईश्वर जो है आपके पास रहकर एक तरीके से आपको ब्लेसिंग दे के जाते हैं कि तुम चिंता मत करो, मैं तुम्हारे साथ हूँ। हो सकता है आप जो है रात में रोते हो या सोने से पहले रोते हो अपनी कंडीशन को लेके या परेशान होके, तो ऐसी एनर्जी भी मुझे यहाँ पे फील हो रही है। और सब कुछ जो है वो अपने आप होता जाएगा। मॉडरेशन या बैलेंस रखने की ज़रूरत है, बाकी सब कुछ जो है वो अपने आप होता जाएगा। आपको नेचर में साइन दिख रहे होंगे, कुछ पर्टिकुलर नाम दिख रहे होंगे, अल्फ़ाबेट्स दिख रहे होंगे या कुछ एंजल नंबर दिख रहे होंगे, रिपीटेड एंजल नंबर दिख रहे होंगे, तो वो चीज़ जो है वो आपकी मैनिफेस्ट होने वाली है। तो इसीलिए जो है आपको ये सारे साइंस जो हैं वो दिख रहे हैं। चलिए देखते हैं कुछ चार्म्स। यहाँ पे जो है मुझे स्ट्रेंथ नजर आ रही है, एक सन भी आया है, लियो एनर्जी भी आया है, एक गिफ्ट या ब्लेसिंग आ रही है। और धीरे धीरे यहाँ पे भी स्टीम इंजन आया, तो स्टीम इंजन जैसे आप मान लीजिए अगर आप पहाड़ों में जाते हैं या हिल्स में जाते हैं तो वहाँ पे जो है आपको एक्सप्रेस वे की स्पीड से नहीं चला सकते, उसको धीरे ही चलाना पड़ेगा क्योंकि एलिवेशन है, एक जगह है, एक ऊंचाई है, तो इस वजह से है डी रेल ना हो जाए, इसी वजह से जो है ईश्वर धीरे धीरे स्टेप बाय स्टेप जो है आपको आगे बढ़ा रहे हैं। आपको परेशान नहीं होना है और ना ही जो है ये सोचना है कि आप में कोई कम कैपेबिलिटी है। अगर कोई कहता भी है कि आपको ताने भी मारता है कि आप में कम कैपेबिलिटी है, तो उनको जो है इग्नोर कर दो क्योंकि आप बहुत आगे जाने वाले हो। चलिए देखते हैं कुछ सॉन्ग आपके लिए।
कुछ गाइडेंस भी ले लेते हैं। Guidance, you are not alone. आप बहुत अकेलापन फील कर रहे हो। You are guided by masters and teachers of the highest realm, तो इसलिए जो है आपको परेशान नहीं होना है। और नेक्स्ट आ रहा है सेलिब्रेशन आ रहा है आपके लिए। Celebrate your achievement, you truly are a gift of universe. तो यहाँ पे यही चीज़ है कि आप यूनिवर्स का एक गिफ्ट हो और आपको वो गिफ्ट दे रहे हैं, आपको बस सेलिब्रेट करना है और खुश रहना है। तो ऐसी एनर्जी यहाँ पे आ रही है। तो ये थी आपकी reading, उम्मीद करती हूँ आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरा कंटेंट, रीडिंग्स और एनर्जीज अच्छी लग रही हैं तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.